अरे आप लोग फिर बीमार तो नहीं हो गए नहीं आज सीख लिया ना साथा आज कान पगद लो कि आगे चे पीजार नहीं हो अच्छे से शलो शुरू करते हैं आपको ब्रें का पूछना है आपको अब ब्रेंगा पाइब है घर से यहीं आप को अपना भी दभाना इनका अंपको किया दिक्त देक अनको आपको और धीदूसरे अब आपढ़ाओ आखों के यह नीचे है यह नीचे लटकने वाला इस्सा है हाँ पहले आप इनका ठीक करो और आप इनका ठीक करो पैरों के यह ऊपर वाले पॉइंट है अपशा है ना फुछ भी दर्द के लिए हैं यह पोड़ हो अधर वह पाइसी पहर दाजिक लिए पहर इसको दबागे ठीक कर सकते हैं और आप लोग जा भी देख रहे हो इसको आप ऐसे अगर सीट लोगे तो आप भी बिमार नी होगे आप भी घर में ठीक कर लोगे आई ये और लोगों दिखते हैं यह जो आप देखें जहां यह आपके सॉफ्ट वाला हिस्सा होता है इसके उपर यह हार्ड लाइन चल रही है तो जो पहला उबरा हुआ हिस्सा है यह ब्रेन का पाइट है तो अगर इसको आप दबाते हैं तो नीद ना आना मेमोरी लॉस होना विचारों में असम्मत दिता आपकी ऐसे घबराट रहना एंजाइटी रहना उन सभी के लिए माइग्रेन रहना यह ब्रेन का पॉइंट है अगर हम इसको एक से दो दो मिनट रोज सुबह दो पैर शाम द हो सकते हैं दबाईगे आप पहले ब्रेन का दवाईगे यह वाल नहीं ऐसी दबाओ एक वहाँ नीचे पीछे से उली एका अब इसी के देशे की तरफ यह पूरा जो सॉफ्ट वाला हिस्सा है यह आपके हाथों का हिस्सा तो आपका उपर कंधा है तो ब्रेन के थीक बाहर क तरफ यह कंदे का पॉइंट है तो इससे कंदे आपके ठीक रहेंगे फ्रोजन शोल्डर ठीक होगा कंदे की मुवमेंट अच्छी होगी इस जैसे जैसे उपर चले जाएंगे यहां कंदा यहां कौहनी यहां कलाई इस तरीके से अपने आपको ठीक रख सकते हैं चलिए दबा इस जो आपका यह चोड़ा है यह आपका पूरा फेस का हिस्सा है तो इसमें जितने भी आपके कान के ना के यह सारे पॉइंट आपके सॉफ्ट वाले से इससे इस्ट्रेस भी ठीक होता है यह लोग बहुत हलके अपने आप देरे देरे प्रेस करिए और दिन में तीन बार करें तो इक एक मिनिट तू दू मिनिट आपने लगातार करना है बहुत हलके हलके से तो सेज के जितने भी इससे हैं और आपको दोड़ा दर्द बगर है मैसस हो रहा है यह पॉइंट पे लेको हलका हो रहा है ना आप जब दबाओगे यह बताता हूँ यह गुट काम आएगा को कि यह बताता है ना तो आपका काम आएगा यह बतार देखिंट यह ब्रेन पर यह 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 ब्रेंग का पउइंट है इसको दबाने से आपको दो रहा है हां और मोरी तो दो तूसरे के बलंगी दर्द ठीक हो जाएगी नहीं इससे आप किसे लिए दबा रहे हो तो टीर गए पैंप देखो माईग्रेन के लिए यह जो छोटा सा उठाववा हिस्सा है यह ब्रेन है ठीक है अभी आप इनके दबाओगे आप अपने वी दबाओगे आपके लिए यह कंदे का जो पॉइंट है ना वहीं इस साथ में यह ब्रेन क अप ऐसे देखोगे, ब्रेन के अगर साथ में जो है यह सी का पॉइंट है, ठीक है, आपको क्या दिक्त है? कमर का पॉइंट इनका द्रभाना है न तो कमर का पॉइंट इनका दरफ घॉयन यह आपकर पहले कि अगे आइस को दबाई ख़िया इसे कमर का दा ठीक हो जाए को कुछ से करना हों तो इसती तब आerson 2020 जबढ़े तो एक दूसरे का दबा रहें ऐसे हुआ मैं आपको बताता ह democri केि आप तो आप देखोगे कि यह जो लोग बैठके देख रहे ना वीडियो को वो पी अगर इसको एस तरीके से दवाएंगे तो उनके कान में आवाज आना इसको पुरे कान को दवा सकते हो जैसे रात को पर देखोगे कर लेता हूं यह जो है . इसलिए आपको इतनी तेज दर्द आया, यह मैंने इनका ENT में जो कान का पॉइंट है, वो लगा दिया है, इससे इनको दीरे दीरे यादे दबाओंगे ना आपके कान की इवाज का मुझेगी, आफिर कल बता ना, आइस का बता, आइस का पॉइंट जो है, जो आपने बाली पॉइंट लगा देंगे, यह खुद भी यह प्रैस कर सकते हैं, उससे इनके आइस की प्रोलम दीरे दीरे कम हो जाएगी, तो यह कर सकते हैं घर पे, आपको क्या है, मेरे कंदे में बहुत ज्यादा पीम है, देखे, कंदे का जो दर्द है, यह कैसे हाथ उट रहा है आपका बढ़ गण रहा है कि आपका तो उट जाता है, लेकिन यह जैसा सारी रात अकड़ जाता है, मैं सो नहीं पासके, आपका देखे, इतला ऊपर जा रहा है, उससरों जा रहा है, शोल्डर फूरिजर नहीं है, यह मेरा अर्थरायटस है, यह निकल जाएगा दीरे-दीरे, तो अभी भी मेरे को स्टीराइड का इंजेक्शन लगा है कंद्रे में और उन्होंने प्रोटेंसी उसकी वड़ा भी दिया है इसका रेगुलर नेश्रोपेदी ठीक में आपकर होगे ना तो उससे दीरे दीरे ठीक होने लगे जाए और ये मेरे इस कान में आवाज आती है मेर रेगुलर दवाते रहोगे आपको अलकल का प्रीम रहेगा और इस से आपका कान में अवा जाने वाले दिक्टत वह ठीक होई जदा रही है इनको इतना प्रेंट क्यों हो रहा है सर्थ ये कह ना इनके पॉइंट पर प्रेंगे तो दर्द लगेगा तो ये वो सई में कमर की सब्सक्राइए कि ये जो आपको अटेश क Beiлем के सेन्टर से ये ये हाँ अश्यां कंता है और ये जो ओपर का पॉइंट है ये वाला आपका ये गुठने का पॐंट है, ये पेरों के दर्द का पॐंट है, फिक है आप देखो कि इनके दबाएगे नो إنको आ है से बंद हो रहे हैं, वह को क्यों कि हीं वह हैंक, प्रोलम है, इसको दबाकर आप, अपने गुठने का दर्द, कमर का दर्द, पेड़ों के दर्द सारे दर्द आई दूर कर सकते हैं उसके लगनज के पोइंट है जैसे यह नीचे का हईसा जो है काल में अंदर यह लंस का पॉइंट है ये थीक है ये अंदर की दर्फ जो है वो लंकुप्इट है लंग्स का है तो लंग्स के लिए देखें के लिए दर्द मैसुस हो रहा है ना इनके इंटेस्टेंड का पॉइंट है जहां पर डाइसन सारा इनका वीक है तो वह दवा के आप अपना डाइसन ठीक कर सकते हो किसी पॉइंटेट से करना है यहां से कर सकते हैं आप आप आगे हो तीके मेरे ना मैं पुर्वाल है मुझसे मिलने के लिए पना पर सब्सक्राइब